मेरा नाम है यासिर अहमद भट्ट। मैं भाजपा समर्थन मंच का यूटी प्रेसिडेंट हूँ और मैं यूथ का नेशनल वाइस प्रेसिडेंट इंडिया भी हूँ। जी, हमारा जो मोटिव है, हम हमारा ऑर्गेनाइजेशन का नाम है भाजपा समर्थन मंच। हमारा जो मकसद है, हमारा जो नेशनल प्रेसिडेंट है मोहन सिंह भदौरिया, उसने ये ऑर्गेनाइजेशन किया। हम समर्थन कर रहे हैं, अभी जो भी हम ज्वाइनिंग कर रहे हैं, हमारा जो समर्थन होगा वो बीजेपी के लिए होगा। कम से कम हमारे साथ तीन चार हज़ार लोगों ने ज्वाइन किया। हमारा जो मेंबरशिप फार्म अभी भरे हुए हैं, कम से कम चार हज़ार से ऊपर ऊपर हमारे साथ ज्वाइनिंग हुई है। हम हमारे साथ अभी यंग जनरेशन, क्योंकि मैं खुद भी यंग हूँ, मैं चाहता हूँ हमारे साथ यंग लोग जुड़ जाए। मेरा मोटिव यंग लोगों पे है। मैं चाहता हूँ यूथ हमारे साथ आ जाए, यूथ हमारे साथ ज्वाइन करे। मैं यूथ के लिए काम कर रहा हूँ। मैं सोच रहा हूँ जो भी आज तक गवर्नमेंट ऑफ इंडिया से स्कीम यहाँ पे लॉन्च हुई है, चाहे पे जो भी स्कीम, चाहे पीएमजीपी, क्योंकि मुझे फ़ोन आ रहा है, अगर पीएमजीपी लोन अभी मोदी जी ने यहाँ पे करवाया है, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने किया, फिर भी इनको बैंक, जेके बैंक का मैनेजर्स चाहे गारंटी मांगते हैं, क्योंकि उस लोन में नौ नौ लाख तक तो कोई गारंटर नहीं है, क्योंकि यूथ यूथ को अभी बहुत तंग कर रहे हैं बैंक वाले, वो उनको गारंटर्स मांग रहे हैं। ये बात मैं गवर्नर साहब तक पहुंचाना चाहता हूं, क्योंकि कल भी साथ यूथ अभी सफ़र कर रहे हैं, ये नहीं होना चाहिए। चाहता हूँ यूथ हमारे साथ ज्वाइन करे। जो भी स्कीम्स गवर्नमेंट ऑफ इंडिया से यहाँ पे 220 स्कीमें आ चुकी है, हम उन तक वो पहुँचाएंगे। मैं चाहता हूँ यूथ हमारे साथ जुड़ जाए। मैं यूथ को वेलकम कर रहा हूँ, यूथ हमारे साथ जुड़ जाए, जो भी उनका मोटिव होगा, क्योंकि 10 तारीख को हमारा मोहन सिंह भदौरिया नेशनल प्रेसिडेंट यहाँ पे आ रहे हैं, मैं उसका भी वेलकम कर रहा हूँ। जब वो आ जाएगा तो जो भी स्कीमें गवर्नमेंट ऑफ इंडिया से होंगे वो उन तक हम पहुँचाएंगे यूथ तक। और भी कोई पॉलिटिकल पार्टी नहीं है। हम आ, आ, हमारा नाम है भाजपा समर्थन मंच। हम समर्थन कर रहे हैं बीजेपी के लिए। आपको पता होगा सत्तर सालों से यहाँ के गरीब आवाम को लूटा गया है, उनके साथ नाइंसाफ़ी की गई है। यहाँ पे आपको पता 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 है, यहाँ जब से मोदी जी की सरकार आई हुई है, जब से बीजेपी ने तीन सौ सत्तर तोड़ा है, तब से यहाँ पे पथरा बंद हुआ है। यहाँ पे हर दिन न्यूज़ में आता था, आज पथराव से चार लोग मारे गए, पांच लोग, हर दिन मर गुजारे पूरे भरे हुए थे। आपको पता है, चाहे पीडीपी ने करवाया, नेशनल ने करवाया, हर दिन यहाँ पे खून खराबा हो रहा था। जब से ये बीजेपी सरकार आ गई तब से खून खराबा बंद हो गया।
मोदी जी कहते हैं कि वो मुसलमानों के खिलाफ है। सर, मेरा एक सवाल का जवाब आप दीजिए, जब यहाँ बीजेपी की सरकार बनी, क्या तब वह हमारी महबूबा मुफ्ती साहिबा मुसलमान नहीं थी?
क्या तब वो हमारे जो जितने भी यहाँ सोलह एम एल थे वो सब मुसलमान ही थे? आज उनका कहना है कि जब बीजेपी ने उनको सपोर्ट वापस लिया, आज वो कहते हैं कि वो यहाँ मुसलमानों को मारने के लिए आए हैं। तब उन्होंने क्यों नहीं सोचा ये कि ये मोदी जी मुसलमानों को मारेगा? जब महबूबा मुफ्ती जी राजनाथ सिंह के साथ रोज़ मीटिंग करती थी, अमित शाह जी के साथ रोज़ मीटिंग करती थी, हमारे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी से रोज़ मीटिंग करती थी, क्या तब वो मुसलमान नहीं थी? आजकल जो गोल्डन कार्ड चलता है पाँच लाख, उसमें अस्पताल में, जिस अस्पताल में आप जाओगे वहाँ पाँच लाख का मेडिसिन आपको मुफ्त मिलता है। यहाँ तीन साल हो गया कश्मीर में, खासकर जम्मू कश्मीर में तीन साल से हमें यहाँ फ्री राशन मिलती है। क्या यूथ को यहाँ रोज़गार नहीं है? क्या मोदी जी ने इतना ये नहीं रखा कि इनके लिए खाना फ्री, इनके लिए मेडिसिन फ्री? और यूथ को क्या चाहिए? अब यूथ को चाहिए अपना रोज़गार। रोज़गार के लिए सर जी हम आपसे बात करते हैं कि मोदी जी ने यहाँ दस लाख नौकरियों के लिए ऑर्डर निकाले हैं। इंशाल्लाह कुछ दिनों में वो ऑर्डर यहाँ कश्मीर जे एंड के में पहुँचेगा। इंशाल्लाह हमारा जो यूथ है इंशाल्लाह पूरा आबाद हो जाएगा। पहले एडमिशन थी, धोखा किया है उन्होंने, उनसे झूठे वादे किए हैं। अब जो मोदी जी ने स्कीम निकाली है, हम मोदी जी से रिक्वेस्ट करेंगे, सर पहले हमारे जो इकसठ हज़ार यहाँ जो बेरोज ये डिलवेज है उनको थोड़ा इंसाफ दे दो। जिन्होंने पथराव छोड़ा है, जिन्होंने हड़ताल करना छोड़ा है, जिन्होंने यहाँ के अवाम को अपने लेवल पे लाया है, अपना रोज़गार करने दिया है, और हम उन नौजवानों को सलाम करते हैं कि जो आजकल जेलों में है, हम उनको भी सलाम करते हैं। आने वाले वक्त में मोदी जी सबके साथ इंसाफ करेगा।
Mohammad Saleem, district youth vice president. Sabzar Ahmad from Anantnag. Mohammad Iqbal from Anantnag. Irshad Ahmad from Anantnag.
आज हमारे यहाँ से डिस्ट्रिक्ट अनंतनाग से कुछ लोग आए हैं, उन्होंने हमारे साथ ज्वाइन किया है, हम उनका वेलकम करते हैं। बाकी भी जो लोग ज्वाइन करना चाहते हैं हम उनका भी वेलकम करते हैं। और सर इस पार्टी में ये जो भाजपा समर्थन मंच है, इसमें लोग जोग जोग दर जोग आते हैं और हमसे ज्वाइन करते हैं। हम हर एक से वेलकम करते हैं। जो भी आएगा हम उसको वेलकम करेगा कि हमारे पार्टी में आए और ज्वाइन करे और जो भी आपके मसले मसाइल होंगे और हम हल करेंगे। और
जो हमारा सलीम साहब है, अनंतनाग से आए हुए हैं, इन्होंने अपने साथ जो लोग लाए हैं, इनको आज इन, इनको आज यहाँ पे ज्वाइनिंग करवाई। और आप आपने देखा होगा हमारे साथ जो भी जुड़ रहा है, हमारे साथ यूथ जुड़ रहा है। भाजपा समर्थन मंच ऑर्गेनाइजेशन के साथ ज्वाइन किया आज। मैं इनका वेलकम कर रहा हूँ अपनी ऑर्गेनाइजेशन में।